फिल्म इंडस्ट्री के एक एक्टर ने अपने स्ट्रगलिंग दौर की बात शेयर की और बताया कि कैसे हीरो बनने के बाद भी उन्हें अच्छा खासा स्ट्रगल करना पड़ा है। और एक टाइम ऐसा था जब इन्होंने सिर्फ और सिर्फ रिबन काट कर और इवेंट्स में चीफ गेस्ट के तौर पर जाकर अपना घर खर्च चलाया। ये एक्टर और कोई नहीं बल्कि Dino Morea है। Dino Morea इंडस्ट्री में इनिशियली 2010 तक एक्टिव रहे, अच्छा खासा नाम भी कमाया, चर्चा भी रही, एक चर्चित मॉडल भी रहे, फिर एक्टर भी बने, कुछ फिल्में भी की, लेकिन 2010 के बाद वो इंडस्ट्री में इनएक्टिव हो गए। Dino Morea कहते हैं कि जिस तरह के रोल्स का मैं इंतज़ार कर रहा था वैसे रोल्स ही आना बंद हो गए। ऐसा नहीं है कि ऑफर्स नहीं आए, ऑफर्स तो आए, लेकिन वो काम उस लेवल का नहीं था। और ये इंडस्ट्री है, यहाँ पर जो भी काम आप करते हो लोग देखते हैं और अपना माइंडसेट कर देते हैं कि एक्टर किस लेवल का काम कर रहा है। Dino Morea कहते थे कि मेरे पास काम नहीं था, उसके बावजूद मैं काम रिजेक्ट कर रहा था, जिसके लिए हिम्मत चाहिए। और ये रिजेक्शन सिर्फ इसलिए किया क्योंकि मैं अपना मार्केट नहीं गिराना चाहता था, एक स्टैंडर्ड मेंटेन करके रखना चाहता था। मुझे पता था कि काम तो आएगा, लेकिन उसके बीच में इतना जो ये स्ट्रगलिंग पीरियड है उसको मैनेज करना थोड़ा टफ रहा। Dino Morea कहते हैं कि मैं प्रोड्यूसर के ऑफिसेस का चक्कर लगाता रहा, सबको कहता रहा मैं अवेलेबल हूँ, मैं काम करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन जैसा काम मैं चाहता था वैसा काम मुझे नहीं मिला। इसी दौरान घर के बिल्स भी होते हैं, खर्चे भी होते हैं, उन्हें भी मैनेज करना होता है। तो इसके लिए Dino Morea ने कहा कि कभी मैंने कहीं इनॉग्रेशन किए, रिबन काटे, तो कभी दार्जिलिंग में किसी ब्यूटी पेजेंट को जज कर लिया। कुछ इस तरीके से मुझे इन लोगों ने सरवाइव करवाया है और इन सभी लोगों को अब Dino Morea ने thanks कहा है। इसीलिए कहते हैं कि ये इंडस्ट्री है, यहाँ पर आजकल का कुछ पता नहीं चलता है। आज जो स्टार है हो सकता है कल उसके पास काम नहीं हो। Dino Morea जो मॉडलिंग से एक्टिंग में आए थे, एक्टर भी बने, फिल्में करने के बावजूद उन्हें स्ट्रगल करना पड़ गया इस इंडस्ट्री में। और इस स्ट्रगलिंग पीरियड को ही Dino Morea अपना गोल्डन टाइम कहते हैं। अब उन्हें नए तरीके के रोल्स मिल रहे हैं और इससे वो काफ़ी खुश है।